दोस्तों IPL 2024 और क्रिकेट से जुड़ी आज की 10 बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ चुकी है, जहां केरॉन Pollarad लसित मलिंगा की मुंबई इंडियंस में वापसी हुई है, तो वहीं दिल्ली कैपिटल के लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी है। ऋषभ पंत को लेकर काफ़ी बड़ा अपडेट निकल कर सामने आया है, तो वहीं चेन्नई सुपर किंग को मिल गया अपना नया कप्तान। तो ऐसे में कौन सी वो दस बड़ी आज की अपडेट है, मैं इस वीडियो में आपको वन बाई वन करके बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहली जो अपडेट है दिल्ली कैपिटल को लेकर है, तो दिल्ली कैपिटल के लिए काफी बड़ी खुशखबरी है। ऋषभ पंत जो IPL 2023 के कंप्लीट सीजन से बाहर हो गए थे इंजरी के कारण, अब ये अपनी इंजरी फटाफट रिकवरी कर रहे हैं और जिम में खूब पसीना बाहर है और IPL 2024 से पहले ये कंप्लीट ठीक हो जाएंगे। दिसंबर से जनवरी के बीच में ये डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते हुए नजर आएंगे और IPL 2024 के कंप्लीट सीजन में ऋषभ पंत अवेलेबल रहने वाले और एक बार फिर ये दिल्ली कैपिटल की कप्तानी करते हुए दिखाई देंगे। जबकि दूसरी जो अपडेट है केकेआर के नए कप्तान को लेकर है, तो केकेआर की कप्तानी IPL 2024 में फिर एक बार श्रेयस अय्यर करने वाले। श्रेयस अय्यर को IPL 2024 में केकेआर की कप्तानी मिलने वाली है, ये कंफर्म हो चुका है। जैसे कि IPL 2023 में नीतीश राणा ने कप्तानी की थी, लेकिन इनकी कप्तानी में टीम ने उच्चा उतना अच्छा प्रदर्शन नहीं करा और प्लेऑफ से पहले ही बाहर हो गई थी। जबकि तीसरी जो अपडेट है चेन्नई सुपर किंग के फ्यूचर कप्तान को लेकर है, तो जैसे कि चेन्नई सुपर किंग कप्तानी महेंद्र सिंह धोनी कई सालों से करें, लेकिन जब महेंद्र सिंह धोनी आईपीएल नहीं खेलेंगे तो इनकी जगह चेन्नई सुपर किंग अपने नए कप्तान की घोषणा करेगी और मोस्ट प्रोबेबली जो है ऋतुराज गायकवाड़ कप्तान बन सकते हैं Chennai super king. Chennai super king के फ्यूचर कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ रहने वाले, ऐसा कई रिपोर्ट ने यह कंफर्म कर दिया। इवन सुरेश रैना भी चाहते हैं कि ऋतुराज गायकवाड़ अगला चेन्नई सुपर किंग कप्तान। पांचवी जो अपडेट है देवदत्त पडिक्कल के ट्रेड को लेकर है। IPL 2024 से पहले देवदत्त पडिक्कल जो है ट्रेड हो सकते हैं, इन्हें कई टीमों से ट्रेड का ऑफर आ चुका है। जैसे कि एक बेहतरीन ओपनर बल्लेबाज है, लेकिन इन्हें ओपनिंग करने का मौका नहीं मिलता क्योंकि राजस्थान रॉयल्स में ऑलरेडी कई बेहतरीन ओपनर मौजूद है। तो ये राजस्थान रॉयल्स से ट्रेड होकर रॉयल चैलेंजर बेंगलोर या फिर कोलकाता नाइट जैसी टीमों में शामिल हो सकते हैं। जबकि छठी जो अपडेट है सनराइजर्स हैदराबाद के नए प्लेयर्स को लेकर है, तो सनराइजर्स हैदराबाद ने IPL 2023 में उतना बेहतरीन प्रदर्शन नहीं कर पाया था एडन मैकरम की कप्तानी में। अब इस टीम को एक बेहतरीन कप्तान की तलाश रहने वाली है और IPL 2024 के ऑक्शन में ये टीम स्टीव स्मिथ को खरीदकर अपने टीम में शामिल करेगी और IPL 2024 में अपना नया कप्तान जो है घोषित कर सकती है। छठी जो अपडेट है रोहित शर्मा को लेकर है। रोहित शर्मा मुंबई इंडियंस की कप्तानी छोड़ सकते हैं, ऐसे कई रिपोर्ट ने क्लेम किया। जैसे कि पिछले कई सालों से मुंबई इंडियंस की कप्तानी कर और अपनी कप्तानी में टीम को पांच बार चैंपियन भी बना चुके हैं, लेकिन इंटरनेशनल क्रिकेट को ध्यान में रखते हुए रोहित शर्मा जो है मुंबई इंडियंस की कप्तानी छोड़ सकते हैं और IPL 2024 में मुंबई इंडियंस एक नए कप्तान का नियुक्त करने वाली है और सूर्य कुमार यादव जो है मुंबई इंडियंस के नए कप्तान बन सकते हैं और IPL 2024 में इन्हीं की कप्तानी में मुंबई इंडियंस खेल सकती है। सातवीं जो अपडेट है लसित मलिंगा को लेकर है। जी हाँ, लसित मलिंगा को मुंबई इंडियंस में वापसी मिल चुकी है और ये बॉलिंग कोच बन चुके हैं। मैं बात कर रहा हूँ एमएलसी टी ट्वेंटी की। एमएलसी टी ट्वेंटी में एमआई न्यूयॉर्क के बॉलिंग कोच बन चुके हैं, ये पूरी तरह से कंफर्म हो चुका है और एमआई ने ऑफिशियली अनाउंसमेंट भी कर दिया है। जबकि आठवीं जो अपडेट है केरॉन Pollarad को लेकर है। केरॉन Pollarad की मैदान में वापसी हो चुकी है और एक बार ये फिर मुंबई इंडियंस की कप्तानी करते हुए नजर आने वाले हैं। एमएलसी टी ट्वेंटी में एमआई न्यूयॉर्क की ये कप्तान बन चुके हैं। अब केरॉन Pollarad जो है एमआई केपटाउन के बाद एमआई न्यूयॉर्क में भी कप्तानी करते हुए दिखाई देने वाले है। इसका ऑफिशियली अनाउंसमेंट हो चुका है। इसके अलावा राशिद खान, टीम डेविड जैसे खिलाड़ी भी एमआई न्यूयॉर्क में खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं। वहीं नौवीं जो अपडेट है सुरेश रैना को लेकर है। सुरेश रैना ने एलपीएल यानी लंका प्रीमियर लीग के ऑक्शन में अपना नाम दिया था, लेकिन इनका नाम जो है ऑक्शन में नहीं लिया गया। आपको क्या लगता है क्यों नहीं लिया गया, comment करके जरूर बताएं। वहीं दसवीं जो अपडेट है संजू सैमसन का कमबैक को लेकर है। तो संजू सैमसन जो है कमबैक टीम इंडिया में करने वाले हैं और इनकी वापसी होने वाली है वेस्ट इंडीज के खिलाफ होने वाले टी ट्वेंटी और ओडीआई मैच में। टी ट्वेंटी और ओडीआई सीरीज में संजू सैमसन की वापसी हो सकती है, इनका चयन किया जा सकता है। तो दोस्तों ये रही आज की 10 बड़ी अपडेट। इनमें से आपको सबसे बेहतरीन अपडेट कौन सी लगी comment करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.